लास्ट ट्यूसडे को हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने बात की थी कि कौन कौन से ऐसे supplements हैं जिन पे आपको पैसे वेस्ट नहीं करने चाहिए। तो आप में से बहुत सारे लोगों ने पूछा तो भैया हमें अगर supplements लेने हैं तो कौन से लेने चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पांच ऐसे supplements के which are great for your health, for your natural body building goals and overall हर चीज़ के लिए। लेकिन बिफोर I से एनीथिंग, कोई भी supplement है, supplement का मतलब क्या होगा, you supplement something. तो अगर if you don't know what diet you should take, what training you should be doing, आपकी नींद ठीक नहीं है, तो supplement जो है खास आपका हेल्प नहीं करने वाले, ठीक है। तो you need a solid diet in place to have supplementation to do something for you. आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि ये supplements है कौन कौन से। लेकिन अगर आप में से किसी को पेट का इशू है, आईबीएस है, आईबीडी है, घर पे किसी को टाइप टू डायबिटीज है, फैटी लिवर है, हाई कोलेस्ट्रॉल, इस टाइप के कोई भी इश्यूज हैं, या फिर natural body building and fat loss, this is number to contact. And I am not a doctor, don't pretend to be one. हम जो भी करते हैं यहाँ पे it's not in the realms of medicine. हम what we do is like diet, training, supplementation, all that. तो सबसे पहला supplement जो है हमारा, that is vitamin D. तो Vitamin D एक fat-soluble vitamin है जो कि हमारी बॉडी तब बनाती है जब हमारी स्किन एक्सपोज होती है सन को, और ये हमें बड़े तरीके से बेनिफिट करता है, ranging from bone health to mood. जब भी आप अपना ब्लड टेस्ट कराओगे तो जो मेजरमेंट होती है उस चीज की, that is 25 hydroxy vitamin D, 25 OHD बोलते हैं उसको, इस टाइप की चीज होती है। तो वही Vitamin D का स्टेटस आपकी बॉडी में बताता है। जो supplementation है Vitamin D की, वो आपकी मॉर्टेलिटी वाला पार्ट इसमें इंप्रूवमेंट करती है, टाइप टू डायबिटीज में हेल्प करती है, immune health, bone health, well being, इन सब चीजों में इसका बड़ा इंपॉर्टेंट योगदान है। लेकिन एक ड्रॉबैक Vitamin D का ये हो सकता है कि Vitamin D क्योंकि एक fat-soluble vitamin है, तो अगर ज्यादा Vitamin D लोगे तो toxicity भी हो सकती है, क्योंकि Vitamin D, I would say extremely high dose of Vitamin D can cause hypercalcaemia, which is like a lot of calcium in the blood, जिससे बड़ी हेल्थ प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। इसके लिए अगर आप Vitamin D बहुत टाइम से ले रहे हो या लेना चाह रहे हो, it's always important to get your blood test done. अब आपको एक चीज बताता हूँ Vitamin D के बारे में जो शायद आपको, शायद नहीं, मैक्सिमम लोगों को पता नहीं होगी, और वो ये है कि Vitamin D लिया कब जाए। अब Vitamin D क्योंकि एक fat-soluble vitamin है तो हमें इसको डाइटरी फैट साथ लेना होगा। लेकिन अब अगला क्वेश्चन ये है कि कितना डाइटरी फैट। कुछ लोग क्या करते हैं, जैसे अगर मॉर्निंग में होल एग्स खा रहे हैं, दो तीन या तीन चार होल एग्स खा रहे हैं, उसका Vitamin D ले लेंगे, क्योंकि बॉडी मतलब क्योंकि फैट है और Vitamin D fat-soluble तो ले लेंगे। लेकिन एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग रैंडम कंट्रोल ट्रायल हमने देखा, उसमें यह देखा गया कि जब बहुत हाई फैट, जैसे तीस से पैंतीस ग्राम फैट, अगर कोई बहुत सारे अंडे हैं, आप घी में खा रहे हो, बटर भी ऊपर से है, दो तीन चीजें और हैं, तो तब Vitamin D की एब्जॉर्प्शन उतनी अच्छी नहीं होती। लेकिन अगर आप दस ग्यारह ग्राम के आसपास फैट आपके मील में है, वो एक परफेक्ट अमाउंट है Vitamin D supplementation लेने के लिए। तो ये था थोड़ा सा Vitamin D के बारे में कि Vitamin D के फायदे क्या हैं, Vitamin D आपको लेना क्या, लेना क्या चाहिए, लेकिन Vitamin D toxicity का ध्यान रखें। If you want me to do a very detailed video on Vitamin D तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। अब जो अगला vitamin है वो बेसिकली है हमारे बी विटामिन और B12 in particular. और इनको रिकमेंड करने का रीजन क्या है, क्योंकि जो बी विटामिन हैं, बी विटामिन का हमारी मेंटल हेल्थ के ऊपर एक बड़ा ही कमाल का असर है। मैं बड़े सारे लोगों के साथ काम करता हूं जिनको पेट के इश्यूज हैं, और मैं मैक्सिमम हर केस में एक चीज ये देखता हूं कि जब भी पेट का इशू होता है तो यहाँ पे गड़बड़ जरूर होती है, और जब भी पेट का इशू होता है।
Vitamin B12 की कमी ज़रूर होती है। और Vitamin B12 जब भी हम सप्लीमेंट करते हैं, लोगों की एनर्जी और वेलबींग बहुत बेटर हो जाती है। और B12 के बारे में हमेशा मैंने एक बात बोली है, अपने डॉक्टर से बात कीजिए, और अगर आपका B12 कम है तो इंजेक्टेबल B12 लीजिए rather than supplemental B12। मैं कई बार देखता हूँ लोग बी कॉम्प्लेक्स लेते हैं वो थ्री फोर मंथ्स, लेकिन उनका B12 hardly move करता है। लेकिन जब हम इंजेक्टेबल B12 देखते हैं तो लोग इमीडिएटली उसका फर्क देखते हैं। तो injectable B12 injectable format वैसे ही बहुत सुपीरियर होता है rather than the pill format जो भी आप ले रहे हो। और ये सिर्फ पेट के इश्यूज में नहीं, जब बॉडी जब भी अंदर स्ट्रेस है तब भी विटामिन ज्यादा यूज होते हैं। और एक बात का ध्यान रहे, डिपेंडिंग अपॉन लैब कौन सी है, B12 के लेवल जो हैं वो 200 से 800-900 के बीच में होते हैं। तो अकॉर्डिंगली अगर आप 225 से 250 आपके B12 के लेवल्स हैं, लाइक ठीक है रेंज में तो है, वो रेंज में है, लेकिन वो ऑप्टिमल नहीं है। ऑप्टिमल B12 level जो मेरे एक्सपीरियंस अकॉर्डिंग मैंने देखे हैं वो छह सात सौ आठ सौ के आसपास होने चाहिए, तब आपको मेंटली बहुत अच्छा लगेगा, एनर्जी वेलबींग बहुत बेटर लगेगी। और बी विटामिन के साथ एक अच्छी बात क्या है, जैसे Vitamin D की toxicity हो जाती है क्योंकि फैट सॉल्युबल है, लेकिन बी विटामिन जो है ये वाटर सॉल्युबल है, तो आप इनके साथ डोसेज में आराम से एक्सपेरिमेंटेशन भी कर सकते हो अंडर अ डॉक्टर और सम ट्रेंड हेल्थ प्रैक्टिशनर, लेकिन they don't carry much risk. अब जो अगला supplement हमारे पास है वो क्रिएटिन है। और मैंने लास्ट वीक भी क्रिएटिन के बारे में बात की थी कि this is like really good, लेकिन क्रिएटिन के बारे में सवाल बहुत सारे हैं। जैसे कुछ लोग कहते हैं क्या, क्या क्रिएटिन से कैंसर होता है, do I need to load creatine, what is the best form of creatine, क्या अगर मैं कैफीन और क्रिएटिन को इकट्ठा लूंगा तो क्रिएटिन की एफिकेसी कम हो जाएगी, अगर क्रिएटिन छोड़ दूंगा तो क्या होगा, क्रिएटिन से बाल झड़ते हैं, क्या वेजिटेरियंस पे ज्यादा काम करता है, मेरे पे क्रिएटिन काम नहीं करता। तो ये सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन एक चीज जो मैं क्रिएटिन की बात करना चाह रहा हूँ अभी, वो ये मेंटल इफेक्ट्स क्रिएटिन के। ऑल दो रिसर्च इस पे अभी भी काफी हो रही है, मतलब बहुत ज्यादा रिसर्च नहीं है, लेकिन जब भी हम क्रिएटिन के बारे में बात करते हैं तो it's all about की परफॉर्मेंस बेस्ड चीज है, लेकिन it's more about the mental aspect of it. तो क्रिएटिन लेने से जो कॉग्निशन पार्ट है, बड़े लोग इंप्रूवमेंट इंप्रूवमेंट महसूस करते हैं। तो अगर आपको कोई बॉडी बिल्डिंग में, मसल बिल्डिंग में इंटरेस्ट नहीं है, होना चाहिए, तो क्रिएटिन तब भी आप ट्राई कर सकते हो एंड सी कि आपके लिए काम कैसे करता है। और एक और बात, don't confuse creatine with creatinine. Creatinine जो नॉर्मली हमारे ब्लड मार्कर्स में, केएफटी में स्पेशली किडनी डैमेज का एक मार्कर होता है, उससे लोगों को लगता है कि क्रिएटिन से क्रिएटिनाइन बढ़ जाता है या क्रिएटिन से किडनी डैमेज होती है। क्रिएटिन से किडनी डैमेज नहीं होती and you can safely try it for three to four months, लेकिन पूरे साल ट्राई मत कीजिए, ऑलवेज गिव गैप्स, और कोशिश कीजिए कि अनफ्लेवर्ड क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट ही ट्राई करें, क्योंकि सबसे ज्यादा रिसर्च हमारे पास उसी की है। अब अगला जो है, अब ये थोड़ा इंटरेस्टिंग supplement है और मैं रिकमेंड बताता हूँ क्यों करता हूँ, वो है Beta-Alanine. हमने एक बात सुनी होगी कि जब भी वर्कआउट करते हो, बहुत इंटेंस वर्कआउट करते हो, तो एसिड सा बिल्डअप होना शुरू हो जाता है मसल्स में, वो बर्न फील होता है। तो उस एसिड को काउंटरैक्ट करता है एक मॉलिक्यूल, उसे हम बोलते हैं कार्नोसिन। और जो Beta-Alanine है ये एक बिल्डिंग ब्लॉक है कार्नोसिन का। तो in a way beta alanine help करता है हमारी एंड्योरेंस को बढ़ाने में, लेकिन मोस्टली हाई इंटेंसिटी एंड्योरेंस के बढ़ाने में, जो कि एक से दस मिनट के बीच में रहती है। अगर आप एक मैराथन रनर हैं तो I don't think it's going to do much for you. और जो कार्नोसिन है ये अगेन इसका एंटी एजिंग के ऊपर बड़ा अच्छा असर है और एक एंटीऑक्सीडेंट भी है। तो एंटीऑक्सीडेंट जो होगा इन्फ्लेमेशन अगेंस्ट काम करेगा। लेकिन I tell you, मैं, मैं, मैं इसको सब, मैं सजेस्ट क्यों कर रहा हूँ Beta-Alanine को, apart from the things I said. अगर आप शाम को वर्कआउट कर रहे हो तो शाम को ऑफिस के आने के बाद लोग बहुत थक जाते हैं, तो उस टाइम पे I don't recommend कि आप किसी टाइप का स्टिमुलेंट लें, जैसे कैफीन हो गया, कुछ भी हो गया, प्री वर्कआउट हो गया। उसका रीजन क्या है? क्योंकि आपकी नींद इफेक्ट होगी। तो अगर नींद इफेक्ट होगी तो आपकी रिकवरी का सबसे बड़ा टूल is like खत्म हो गया। तो जब वो टूल खत्म हो गया तो फिर क्या करें कि लोगों के पास शाम को ही टाइम होता है वर्कआउट करने का। तो Beta-Alanine की खास बात क्या है? पहले तो अगर आप प्री वर्कआउट में होगा, देखो Beta-Alanine डेफिनेटली होगा, लेकिन मोस्टली ये लोग क्या करते हैं, Beta-Alanine को अंडरडोज करते हैं, सिट्रुलिन मैलेट को अंडरडोज करते हैं, कैफीन को ओवरडोज कर देते हैं, क्योंकि कैफीन जो है वो is cheap और जितना ऊपर करेंगे आपको बज फील होगा। लेकिन Beta-Alanine से एक, एक tingling sensation होती है, like that is called paresthesia. और मोस्टली जो उसकी डोसेज है वो तीन से छह ग्राम के बीच में दी जाती है। जब वो पैराथीसिया होता है पर्सनली आपको लगेगा ठीक है समथिंग is working, और ये हेल्प भी करेगा वर्कआउट में। तो इसके लिए शाम के वर्कआउट करते हो तो citrulline malate plus beta alanine plus थोड़ा सा अनार का जूस या अनार का कॉन्सेंट्रेट वर्क्स रियली वेल। और शाम के टाइम पे बाकी मत लीजिए। तो शाम के टाइम का pre workout this works great. अब जो लास्ट आज का supplement रिकमेंड कर रहा हूँ वो है फिश ऑयल। और ये अगेन this is like मेरे ख्याल से सबसे पॉपुलर supplement जो है फिश ऑयल ही है, क्योंकि लोग, बहुत सारे लोग फिश ऑयल को लेते हैं and for the right reason. Fish oil को लेके हमने जितना रिसर्च देखा तो हमने ये देखा कि फिश ऑयल ट्राइग्लिसराइड्स को हेल्प करता है, लेकिन लॉन्ग टर्म कार्डियोवैस्कुलर इवेंट्स को कमी करने में फिश ऑयल का उतना बड़ा रोल नहीं है। लेकिन ये सिम्टम्स ऑफ डिप्रेशन जो है उसमें बड़ा अच्छा काम करता है। और कभी किसी को पेन है, इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस हैं, जैसे नी की पेन है, बाकी कोई पेन है, उसमें भी फिश ऑयल बहुत ही बढ़िया काम करता है। जो फिश ऑयल है नॉर्मली ये दो काइंड के ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स को रेफर करता है, ईपीए और डीएचए। जो फैटी एसिड्स होते हैं ये बॉडी में बड़े सारे इंपॉर्टेंट काम रेगुलेट करते हैं। ये बॉडी खुद भी बनाती है। बॉडी कैसे बनाती है इनको? एएलए से। लेकिन जब एएलए से बनता है तो वो जो प्रोसेस होता है, अ, उसमें बनता कुछ खास नहीं है। तो इसके लिए जब लोग कहते हैं कि चिया सीड्स हो गए, फ्लैक्स सीड्स हो गए या इस टाइप के नट्स हो गए, वो healthy source of omega three हैं, वो basically alpha linolenic acid like ALA के रिसोर्सेज होते हैं। और एएलए को पहले ईपीए डीएचए में कन्वर्ट होना पड़ेगा और कन्वर्जन एफिशिएंसी बहुत खराब है। तो अगर आप एक स्ट्रिक्ट प्योर वेजिटेरियन हैं और आप फिश ऑयल भी नहीं ले सकते तो जो एल्गे का आजकल ओमेगा थ्री आया वो that is still better, लेकिन don't expect कि जो सीड्स और nuts हैं वो ओमेगा थ्री वाला काम आपके लिए कर देंगे। अगर मैं डोसेज को लेके बात करूं तो ढाई सौ milligram is the minimum EPA DHA combined we need. American Heart Association और बड़ी सारी heart association around the world recommend minimum one grams. I personally experimented with five grams also. तो इसका एक, एक, इसका भी एक, एक डोजिंग प्रोटोकॉल है जो एक, जो कि कभी फिर से बात करूंगा उसके बारे में, लेकिन I would say एक ग्राम के आसपास, डेढ़ ग्राम के आसपास अगर हर रोज आप लेते हैं तो वो सही रहेगा। और एक और चीज़ और, जब भी आपका फिश ऑयल आप लो उसके बाद उसको फ्रिज में स्टोर कर दो, क्योंकि अगर डायरेक्ट sunlight पड़ती है तो उसके अंदर जो ऑयल है वो खराब हो सकता है। करंटली इंडियन मार्केट में अभी प्रॉब्लम क्या है कि हमारे पास बहुत कम टेस्टिंग एजेंसीज हैं जो ये बताती हैं कि भाई जो आपका फिश ऑयल है उस, उसके अंदर जो ऑयल है क्या वो ठीक है कि नहीं है। तो ये एक थोड़ा cause of concern है। लेकिन जब भी कोई नई supplementation शुरू करो उसके पहले get a thorough blood test done, specially lipids तो जरूर कराओ और देखो कि supplementation का उनके ऊपर कोई असर है कि नहीं है। और don't expect supplements to work like magic. एक मैं बात और शेयर करता हूँ आपके साथ, और कल मैं बात कर रहा था किसी के साथ इस चीज़ के बारे में कि जो हमारी ऑडियंस है इसमें पता कुछ टाइप के लोग, कुछ लोग होंगे कि भाई हम कुछ भी कर लेंगे, हमें बस बॉडी बनानी है, स्टेरॉइड्स, Supplements, डाइट कुछ भी करा लो। कुछ लोग हैं जो कहते हैं नहीं हम हम स्टेरॉइड्स नहीं लेंगे, हम supplements भी नहीं लेंगे, हम दवाइयाँ भी नहीं लेंगे। तो ऐसा नहीं होता। देखो जो करंट हमारी ज़िंदगी इस टाइम पे है ये ऐसी नहीं है जैसे हमारे फोर फादर्स की थी। अभी हमारे पास चैलेंजेस नए हैं, हम पूरे पूरे दिन लैपटॉप पे बैठ के काम करते हैं, बिल्कुल नेचुरल नहीं है। तो जब हमारा लाइफस्टाइल बड़ा चेंज हो गया है तो इसको मॉडर्न सोल्यूशंस की जरूरत है। ये तुम्हारी क्वालिटी ऑफ लाइफ हिंडर करेगी। आप कभी भी ये आर्ग्यूमेंट मत यूज करो कि हमारे फोर फादर्स ऐसे करते थे इसलिए हम भी ऐसे करेंगे। उनकी कंडीशंस बहुत डिफरेंट थी और हमारी कंडीशंस बहुत डिफरेंट है। तो मेडिसिन, supplements, डाइट, बाकी चीजें, इन सब की अपनी अपनी जगह पे जरूरतें हैं। तो आपको देखना है कि किस टाइम पे कौन सा टूल यूज करना है और उसके लिए consult somebody who knows stuff. लेकिन don't be adamant कि नहीं मुझे ये चीज नहीं यूज करनी, नहीं यूज करनी, ऐसा नहीं होता। इससे आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इफेक्ट होगी और आपको ही नुकसान होगा। तो I hope this video is worth your time. I see you next time. Till then, bye bye.